आप देख ही रहे हैं जियोपॉलिटिक्स में किस तरह के हालात बन रहे हैं और जो हालात अभी मिडिल ईस्ट में बनते दिखाई दे रहे हैं, उनमें कहीं ना कहीं ईरान का पूरा दिमाग चलता दिखाई दे सकता है। वो इसलिए भी क्योंकि जो शुरुआत ईरान ने की है, उसके हित उसमें साफ देखे जा सकते हैं और ये उसके फ़ायदे के लिए ही था। जैसा कि आपको याद होगा, हमने आपको बताया था कि हमास के हमले की टाइमिंग ही सबसे बड़ा ट्रिगर पॉइंट थी, क्योंकि उस वक्त India Middle East European Economic Corridor यानी कि आईमैक की नींव रखी जा रही थी और यही नींव ईरान के बरसों के खेल को बिगाड़ कर रख सकती थी, क्योंकि अगर इसराइल इस कॉरिडोर का हिस्सा बन जाता तो भूमध्य सागर से जो व्यापार के मौके बनते दिखाई देते उसमें से ईरान वंचित रह जाता। यही वजह है कि हाल ही में qatar में ईरानी विदेश मंत्री से हमास के नेता ने मुलाकात की है। और qatar के बारे में बता दें तो ये वही देश है जो कुछ समय पहले दुनिया के देशों को गैस के एक्सपोर्ट रोकने की बात कह चुका है। वहीं जहां इस युद्ध की बात है, भारत को ईरान की वजह से एक झटका ज़रूर लगा है, पर फिर भी यहाँ भारत अपना एक फ़ायदा निकाल ले गया है। ये तो आप जानते होंगे, जब भी कहीं युद्ध के हालात बनते हैं, तेल की ज़रूरत ऐसी है जो हर जगह महसूस की जाती है। वहीं भारत ने इसराइल का समर्थन करके आतंकवाद को बड़ा जवाब दिया है। वहीं भारत का स्टैंड कह सकते हैं कि वो न्यूट्रल भूमिका निभा रहा है। और जिस तरह रूस यूक्रेन में युद्ध देखने को मिला था, भारत न्यूट्रल होकर वेस्ट के साथ ही साथ रूस के साथ भी अपने खेल को आगे बढ़ाए हुए था। जहां रूस अपना तेल और गैस यूरोप के सैंक्शन के चलते नहीं बेच पाया, तो इसको भारत ने सस्ते दामों में उठाना शुरू कर दिया। नतीजा ये हुआ कि भारत ने उसी तेल को रिफाइन करके अमेरिका समेत पूरे यूरोप को भर भर कर बेचा है। और यहाँ सिचुएशन पूरी तरह भारत के अगेंस्ट थी, पर भारत ने अपना दिमाग लगाकर इसको फायदे में बदला। वहीं वही हालात फिर से बनते दिखाई दे रहे हैं, जहां मिडिल ईस्ट में जो युद्ध के हालात बने हैं वो फिर से वही सिचुएशन बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसको देखते हुए भारत ने अपने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को रिफाइन करने की कैपेसिटी को बढ़ाने का एक बड़ा फैसला ले लिया है। जिस तरह Russia यूक्रेन युद्ध में दुनिया दो गुटों में बढ़ गई थी, वैसा ही कुछ इस युद्ध में देखने को मिल रहा है, जहां सभी मुस्लिम देश एक तरफ होकर फिलिस्तीन के हमास को अपर हैंड दे चुके हैं, वहीं जबकि अमेरिका और यूरोप और बाकी देश हमास के विरोध में खड़े दिखाई दे रहे हैं, जिसमें भारत भी शामिल है। पर इन सब में भारत का स्टैंड न्यूट्रल ही दिखा है, जिसमें भारत की पकड़ अभी भी मिडिल ईस्ट में साफ देखी जा सकती है, जिसमें UAE और सऊदी अरब के साथ भारत बीते कुछ समय में काफ़ी करीब आ चुका है। वहीं इन्हीं सब घटनाक्रमों को देखते हुए भारत ने अपने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को रिफाइन करने की कैपेसिटी को 2030 आते आते छप्पन दशमलव छह मिलियन टन पर एनम करने का खाका तैयार किया है। और ऐसा करते ही भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा ऑयल रिफाइनर कंट्री बन जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं, जहां ईरान भारत के रास्ते बंद करने में लगा है, वहीं भारत एक नए रास्ते का निर्माण पहले ही शुरू कर चुका है, जिसमें हाल ही में अंडमान में 26 में से दो ब्लॉक के ऊपर तेल की ड्रिलिंग Oil India द्वारा 2024 में शुरू कर दी जाएगी। वहीं सऊदी अरब के साथ भारत में ही एक बड़े पेट्रोलियम रिजर्व की डील को फाइनलाइज करने के बेहद नज़दीक पहुंच चुका है और इन्हीं सबको देखते हुए भारत अपनी रिफाइंड कैपेसिटी को बढ़ाने की सोच रहा है और यही सब देखते हुए भारत आने वाले समय में अपने रिफाइंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को और ज़्यादा देशों तक एक्सपोर्ट कर सके, जिसके लिए उसने एक बड़ा फैसला अपनी कैपेसिटी की क्षमता को बढ़ाकर कर दिया है। और ये भारत के लिए बड़ी बात इसलिए भी है क्योंकि ना तो UAE और ना ही रूस, लेकिन भारत रिफाइंड पेट्रोलियम तेल का एशिया का सबसे बड़ा निर्यातक बन चुका है, जिसमें भारत ने सात दशमलव पिचासी लाख करोड़ रुपए के पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का निर्यात किया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं भारत के इस कदम ने अरब देशों, जिसमें खास तौर पर qatar और ईरान को उन्हीं के तेल से एक ऐसा जवाब दे दिया है जो ये देश कभी नहीं भूल सकेंगे।